नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, आपकी कुंडली के अंदर हर ग्रह का अपना एक महत्व होता है, तो उसके अंदर बुध का भी अपना महत्व है। बुध अगर अच्छा है तो आप दिमाग के बहुत तेज होंगे, कुशल व्यापारी हो सकते हैं, कुशल वक्ता हो सकते हैं और सुंदर हो सकते हैं, गणितज्ञ हो सकते हैं, वाक्पटु हो सकते हैं, भाषण देने वाले हो सकते हैं। लेकिन अगर बुध आपकी कुंडली के अंदर खराब है तो ऐसी स्थिति के अंदर जब बच्चा जन्म लेता है तब से ही बहन, बुआ, मौसी इनके इनके लिए खराब होने लगता है। घर के हालात जो हैं बिगड़ने लग जाते हैं, या फिर पिता को आए दिन कोई ना कोई तकलीफ मिलती रहती है। मान प्रतिष्ठा भी जो है खराब होने लगती है। शरीर के अंदर नसों की दिक्कतें आने लगती हैं, नसें कमज़ोर होने लगती हैं, दर्द चालू हो जाता है और अपने पेट के अंदर गैस, एसिडिटी आदि की परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं। इंसान बार-बार अपना जीवन के अंदर व्यापार बदलता रहता है, लेकिन सफलता किसी में भी नहीं मिलती है। जिंदगी के अंदर कामयाब नहीं हो सकता है और आगे चल करके उसे छोटी मोटी जो है नौकरी करके ही दिन गुजारने पड़ते हैं। सभी कार्य अक्सर सफलता के सिरे पर आकर के खराब हो जाते हैं। ऐसे इंसान में या उसके घर में अक्लमंदी बिल्कुल नहीं बसती है। ज्ञान चाहे कितना भी हो, उसके बाद भी अज्ञाता जैसी जो है हरकतें वो करने लग जाते हैं। धीरे धीरे अपना सर्कल जो है कटता चला जाता है। ऐसे के अंदर ना तो मकानों का सुख संभव हो पाता है और ना ही खुशियों का जो है सुख संभव हो पाता है, बल्कि रुपए पैसे के जुड़ने के सुख भी खराब होने लग जाते हैं। क्योंकि बुद्धि वो अपने पास ना रहे तो इंसान के पास कोई भी चीज़ जो है प्रचुर मात्रा में क्यों ना हो, लेकिन वो धीरे धीरे नष्ट होने लग जाती है और कोई भी उसे बुद्धू बना करके ले जाता है। इसलिए बुध का जो है जन्म कुंडली के अंदर अच्छा होना बेहद आवश्यक है। अगर आपको यह स्थिति नज़र आए तो भी अगर आप बिजनेस करते हैं तो अंदर ही अंदर खाली हो जाते हैं, पता ही नहीं चलता पैसे कहाँ चले जाते हैं। भावुकता का स्तर ज़्यादा रहता है और अपनों के ऊपर लगातार पैसे खर्च हो रहे हैं, लेकिन उनका कोई उपाय नहीं निकल पा रहा है। बहन, बेटी, बुआ, इनकी ज़िंदगी के अंदर जो है दुख ज़्यादा मिल रहे हैं या उनकी तरफ से किसी भी तरह के जो है आपको तकलीफ भी मिलने लग जाती है, तो भी ये बुध की खराबी के ये लक्षण होते हैं। तो जो भी काम करने जाते हैं वो निन्यानवे परसेंट हो जाता है, लेकिन फिर अंत में जाकर के छूट जाता है, टूट जाता है।
और आपको जो है फौरन समझ आना चाहिए कि आपकी कुंडली के अंदर बुध खराब है और बुध की खराबी ही होने से इंसान के अंदर दुनियादारी की जो है समझ पूरी तरह से नहीं बनती, पढ़ाई लिखाई के अंदर भी दिमाग पूरी तरह से नहीं लग पाता है। सभी लोग बुद्धू बना करके अपना काम निकाल ले जाते हैं। कई बार तो ऐसे भी हालात बनते हैं कि गलती कोई करता है लेकिन उसका दंड आपको भोगना पड़ता है और आपके पास अपनी सफाई देने की या अपने बारे के अंदर कुछ कहने की हिम्मत ना नहीं होती और बोलने का तरीका भी आपको नहीं आता है। तो ऐसी स्थिति के अंदर जब बुध आपका खराब है, पढ़ाई आप कितनी भी कर लो, लेकिन जब कहीं उसको व्यक्त करने की बात आती है या उसको जो है स्पष्ट करने की बात आती है तो वहाँ पर इंसान फेल हो जाता है। तो इस प्रकार की अगर स्थिति है तो जान जाइए कि कुंडली के अंदर बुध जो है खराब है। और बुध खराब कब होता है? या तो वो नीच राशि में हो, या फिर तीसरे, छठे, आठवें, ग्यारहवें या बारहवें स्थान का मालिक हो, या फिर वो पापिक ग्रहों से ग्रसित हो। तो ऐसी स्थिति के अंदर ये हालात बनते हैं। तो उनके उपाय के लिए मैं कुछ जो है चीज़ें आपको बता रहा हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो ऊपर यंत्र आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है, इसमें कुछ अंक लिखे हुए हैं, इनको आप जो है कांसी के टुकड़े पर या पीतल के टुकड़े पर, पतरे पर आप इसको खुदवाइए, या फिर भोजपत्र के ऊपर आप इसको लाल स्याही से लिख करके और बुध के इक्कीस हजार मंत्रों का आप जाप करें। ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सह बुधाय नमः, इस मंत्र के जाप करके और इक्कीस सौ बार आहुति दे करके हवन करके इसकी प्राण प्रतिष्ठा करके और फिर आप इसको गले के अंदर धारण कर सकते हैं। ये पहला उपाय है। दूसरे नंबर पर आपको जो है कोडियों की, कोडी जो होती है, जैसे सीपी होती है, उसी तरह से समुद्र से उत्पन्न होने वाली कोडियाँ होती हैं, उन कोडियों की राख आप सत्ताईस बुधवार चलते हुए पानी के अंदर आपको प्रवाहित करनी चाहिए। हरे रंग के वस्त्र और पर्दों का आप जो है प्रयोग ना करें। और इसके साथ साथ आपको कभी भी धूम्रपान या शराब इनका जो है सेवन नहीं करना चाहिए। अब आपको जो है भांग का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए। पांच बुधवार आप बालिकाओं को हरे वस्त्र जो है आप दान करें। सत्ताईस बुधवार चौपायों को, जैसे गाय है तो इनको हरी घास, हरा चारा आप उनको डलवाएं, बुध आपका ठीक हो सकता है, उसके विपरीत परिणाम आपके अनुकूल हो सकते हैं। बाकी जानकारियों के लिए ये नंबर दिए हुए हैं, आप इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके और आपकी डेट ऑफ बर्थ टाइम होना चाहिए, तभी कुछ आप जो हैं सार्थक बात पूछ सकते हैं या जान सकते हैं, अन्यथा जानकारी मिलना बड़ा कठिन होता है। तो कार्यालय से आप अपॉइंटमेंट लेकर के और कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और फिर आप जो भी जानना चाहते हैं, जो भी दुविधा है, जो भी परेशानी है, उसका समाधान आपको प्राप्त होगा। नमस्कार।